इसलिए दोनों वीडियो का आंसर लेके मैं आपके बीच में आया हूँ। Munna Pandey versus state of Bihar 2023 में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये क्लैरिफाई किया कि अगर एज ए सेशन जज आपको दिखता है कि एक्यूज अनरिप्रेजेंटेड है और आपको जूनियर काउंसिल उसको रिप्रेजेंट करने के लिए दे देते हैं और उसको ये पता ही नहीं चलता कि 162 CrPC की पावर को यूज अगर करना हो तो उसका तरीका 145 एविडेंस एक्ट समझाता है गुरु की तरह। यानी कि अगर गवाह बिल्कुल पलट जाता है जो उसने पुलिस के आगे कहा और जो अब कोर्ट में कह रहा है, तो आपको केवल उसको एग्जिबिट नहीं करना है जो ततीमा बयान है, अदरवाइज तो उसका कोई यूज नहीं है। लेकिन जब गवाह पलट जाए तो उसको डिसक्रेडिट करने का यूज तो है ना, वो पर्पस तो 162 के प्रोवाइजो में लिखा हुआ है ना कि एक यूज है उसका। तो डिफेंस काउंसिल को केवल उस ततीमा बयान, उस गवाह का जो बयान उसने पुलिस के आगे दिया है उसको केवल एग्जिबिट नहीं करना है, उसको दिखाना है और फिर बताना है कि देख मैं तेरे को पढ़ के सुना रहा हूं, तूने वहां क्या कहा था। अब ये केस जो मुन्ना पांडे, इसमें क्या हुआ था, आप जो एक्यूज्ड हैं मुन्ना पांडे, एक लड़की का रेप करते हैं फिर उसका मर्डर कर देते हैं। अब मेन गवाह तो अवेलेबल नहीं है, सारा केस सर्कमस्टांशियल एविडेंस पे है और यहां पर एक जूनियर एडवोकेट एक्यूज को डिफेंड कर रहा है। आर्टिकल 39 ए क्या बोलता है, कॉम्पिटेंट लॉयर होना चाहिए खासकर सेशन ट्रायल में, वो यहां मिसिंग था और आप फांसी की सजा दे रहे हैं इसमें। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा भाई आप 162 के प्रोवाइजो को ध्यान से पढ़ें, पर्पस जो वर्ड है तो पर्पस है कि जज भी चा, ना चाहकर भी इसका और कोई यूज नहीं कर सकता, कॉन्ट्राडिक्ट ही कर सकता है। मैं अगर क्वेश्चन ये उठा कि क्या ये कॉन्ट्राडिक्शन केवल डिफेंस काउंसिल करेगा, जज नहीं कर सकता? सुप्रीम कोर्ट ने बोला क्यों? वीनू भाई का केस अगर मैं आपको एनालॉजी के तौर पे बताऊं, वहां भी तो यही क्वेश्चन उठा था कि पुलिस बिना आपकी इजाजत के फर्दर इन्वेस्टिगेशन 1473 सबसेक्शन 8 CrPC में कंटिन्यू कर सकती है, तो क्या मजिस्ट्रेट डायरेक्शन नहीं दे सकता है? तो बड़ा एब्सर्ड होगा। और सुप्रीम कोर्ट ने अपनी दो जजमेंट को ओवररूल करते विनू भाई में मजिस्ट्रेट को पावर दी थी। कुछ इसी तरह मुन्ना पांडे में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जब एक डिफेंस काउंसिल कॉन्ट्राडिक्ट कर सकता है प्रीवियस स्टेटमेंट से, अगर कोई गवाह पलट जाए तो, तो जज या ट्रायल कोर्ट, चाहे यहां चाहे सेशन जज हो चाहे मजिस्ट्रेट भी, वो बकायदा 165 एविडेंस एक्ट की पावर किसी भी स्टेज में किसी भी गवाह को कोई भी क्वेश्चन पूछने का यूज कर सकते हैं। हाँ, पर्पस उतना ही रहेगा डिस्क्रेडिट करने का, और कोई पर्पस नहीं, क्योंकि ये पर्पस वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तरीका 145 में लिखा है, एग्जिबिट भी करना पड़ेगा, उसको पढ़ना भी पड़ेगा, लेकिन ये जज भी कर सकता है अगर डिफेंस काउंसिल कर सकता है, तो ये क्लैरिफाई किया मुन्ना पांडे भी, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट बात उठ जाती है। लेकिन अगर जज खुद ना करना चाहे तो एटलीस्ट जूनियर काउंसिल का अटेंशन ड्रॉ करो, आप उसको बोलो कि आप इस तरह पूछो, ये मेक ओवर भी किया जा सकता है। आंसर इज यस, किया जा सकता है। अब इस केस में देखो क्या हुआ भाई, एक तो जो रेप विक्टिम है वो मर चुकी है, और जो गवाह दे रहे हैं पुलिस के आगे कुछ और, यहाँ पर कुछ और और आप फांसी की सजा दे रहे हो, यहाँ तो फिर भाई न्याय होना नहीं चाहिए, दिखना भी चाहिए, ये प्रिंसिपल तो फेल हो जाएगा। और आप डेथ सेंटेंस रेफर कर रहे हैं 366, 368 में, तो यहाँ से जो हाई कोर्ट है उसकी ड्यूटी केवल ये देखने की नहीं है कि डेथ ना देकर लाइफ देना चाहिए था। आपको ये भूल जाना है कि सेशन जज ने क्या किया क्या नहीं। आप इंडिपेंडेंटली पूरी फ़ाइल को अप्रिशिएट करेंगे, ऐसा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा। पूरी फ़ाइल को आप अप्रिशिएट करेंगे इंडिपेंडेंटली और निष्कर्ष पे पहुंचेंगे कि क्या इसमें फर्दर इंक्वायरी की ज़रूरत तो नहीं है, क्या इसमें एडिशनल एविडेंस लेने की ज़रूरत तो नहीं है, या ये बिल्कुल ठीक है। ठीक है तो मोहर लगा दें, फिर जल्लाद फांसी चढ़ा देगा, अगर वो अपील सुप्रीम कोर्ट में नहीं करता ऑब्वियसली। लेकिन अगर आपको लगता है कि इसमें कुछ कमियाँ हैं, जैसे इस केस में था मुन्ना पांडे में, मुन्ना जैसा एक छोटा सा लॉयर जूनियर काउंसिल को इतना सीरियस केस दिया जिसमें कि आई विटनेस और स्टार विटनेस रेप विक्टिम खुद ही मर चुकी है, और जो बाकी सर्कमस्टेंशियल एविडेंस के गवाह हैं वो बिल्कुल उल्टी बात कर रहे हैं, धारा उल्टी चला रहे हैं, जो पुलिस के आगे कहा 161 CrPC में उससे बिल्कुल उल्टी बात कर रहे हैं। तो एटलीस्ट अगर डिफेंस काउंसिल इनकॉम्पिटेंट है तो आपको 165 एविडेंस एक्ट की पावर एक्सरसाइज करके क्वेश्चन पूछना चाहिए था। तरीका वही होगा 145 एविडेंस एक्ट के तहत, तरीका आप नहीं बदल सकते और पर्पस एक ही होगा। पर्पस होगा केवल डिस्क्रेडिट का और कुछ नहीं। खुद करें या मेकओवर करें, समझाएँ जूनियर काउंसिल को, उसका अटेंशन ड्रॉ करें। और यहाँ और क्या हुआ, 53 ए जो अमेंडमेंट है CrPC की, वो भी नहीं हुआ। भाई सर्कमस्टेंशियल एविडेंस है, अगर एक्यूज का मेडिकल एग्जामिनेशन हो जाता तो क्या पता उसमें एक्सकल्पेटिंग कोई बात आती, वो भी नहीं किया। इन सारी चीजों को देखते हुए ऑनरेबल हाई कोर्ट को रेफर कर देना चाहिए था इसको वापस, ये बात ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कही और इसीलिए इस केस में रेफर कर दिया गया था 366, 368 CrPC में। आप मोहर ना लगाएँ, अगर आपको कोई भी कमी दिखती है तो उसको बोलें कि आप रिफ्रेश, यानी ऑनरेबल सेशन जज को आप ये बोलें आप वापस डिसाइड करें और फर्दर इंक्वायरी करें या एडिशनल एविडेंस लें और उसके बाद आप डिसीजन लेके आगे बढ़ें। धन्यवाद।